तूप ओग्ड़ेट वीडियों तो हमारे पास अगे फाइर बोल्ट वाइज तो आज के इस वीडियों में हम लोग करेंगे इसका फूल डेटेल रिव्यू और आज के इस वीडियों के इन तक आपको यह क्लियर हो जाहेगा क्या कोई स्मार्वाइज लेने चाहिए या नहीं So without wasting time, let's get started तो सबसे पहले देखते हैं इस पूरे box का overview Box overview के अगर बात करें तो यहाँ पर हमें front में firebolt rise का actual image जो है हो देखने को मिल जाते हैं 1.85 इंचिस की Bluetooth calling smart watch Right side में Bluetooth calling 123 sports mode IP67 water resistant in build games Left side में SP auto monitoring, meditative breathing, heart rate tracking, female health care और back side में यहाँ पर हमें कई सारे feature जो है हो देखने को मिल जाते हैं Box contents के अगर बात करें तो यहाँ पर हमें सबसे पहले देखने को मिल जाते हैं हमारी smart watch, user manual, magnetic charging cable, गाला का subscription book, माशो का voucher और warranty registration card हमें देखने को मिल जाता है अब भी बात करते हैं built or design की तो दोस्तों यहाँ पर हमें metallic frame जो है हो देखने को मिल जाता है soft silicone straps है, metallic buckle दिया गया है और यह जो straps है, वो replaceable straps होने वाले है back side के अगर बात करते हैं यहाँ पर हमें polycarbonate की body देखने को मिल जाते है यहाँ पर हम sensors देख सकते है, charging point हमें देखने को मिल जाता है, mic की placement यहाँ पर है और यहाँ पर हमें speaker grills भी देखने को मिल जाते है अभी बात करते हैं display की तो यहाँ पर हमें 1.85 inches का count display जो है हो देखने को मिल जाता है raise to wake भी काफी responsive है, outdoor visibility भी आप यहाँ पर देख सकते हो अभी फटा-फट से देखते हैं इस पूरी smart watch का user interface watch UI के अगर बात करें तो जैसे आप touch और hold करोगे तो यहाँ पर आपको watch faces के option देखने को मिल जाएंगे और दोस्तों यहाँ पर आप custom watch faces भी set कर सकते हो उपर से नीचे swipe करते हैं यहाँ पर आपको पूरा control center जो है हो देखने को मिल जाएगा phone connection, brightness, menu view, QR code, flashlight और settings के option हमें देखने को मिल जाते है settings के अगर बात करें तो यहाँ पर आपको display में, brightness, sleep में यहाँ पर आपको 30 seconds का max screen timeout जो है हो देखने को मिल जाता है उसी के नीचे vibration rate में यहाँ पर आपको बहुत सारे option जो है हो देखने को मिल जाते है do not disturb mode, low power mode, phone के option यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगे system में, restart power of reset और उसी के नीचे about में आपको और भी कई सारे option जो है हो देखने को मिल जाएगे नीचे से उपर स्वाइब करते हैं यहाँ पर आपको notification जो है हो देखने को मिल जाएगे और दोस्तों, right से left स्वाइब करते हैं यहाँ पर आपको heart rate और बहुत सारे components अड़ करने का option भी देखने को मिल जाएगा left to right swipe करते हैं यहाँ पर आपको quick access menu जाए हो देखने को मिल जाएगा firebolt rise के menu के अगर बात करें तो यहाँ पर आपकी activity tracking की जाएगी phone call, heart rate, stress, sleep, blood pressure, SPO2, exercise, exercise records, weather, message, shutter, player, relaxation, timer, AI, voice assistant यहाँ पर दोस्तों आप alarm अगर आभी आप खुद के ही watch से भी set कर सकते हो जो की काफी अच्छी बात है उसे की नीचे stop watch, cycle tracking, flashlight, fine phone, games, calculator, settings के option हमें देखने को मिल जाते हैं watch UI के अगर बात करें तो काफी अच्छा classic UI हमें देखने को मिल जाते हैं इतना ही यहाँ पर हमें working crown भी देखने को मिल जाता है अभी बात करते हैं इस watch के highlighting features की तो यहाँ पर आपको Bluetooth calling का support देखने को मिल जाते हैं तो इसका example हम लोग देख लेते हैं हेलो महेश आवाद किसी आ रही हैं आदे एक दास पर्फेक्ट ना पर्फेक्ट पर्फेक्ट ओके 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 चलेगा थैंक्यू सब्सक्राइब फीचर है म्यूजिक कंट्रोल के सब्सक्राइब आप आपके ही watch के उपर music भी सुन सकते हो कि अगया है इंब्ल्ड गेम का जीहां दोस्तों यहां पर आपको इन बिल्ड फोर गेम जो हो देखने को मिल जाते हैं अब भी बात करते हैं हैल फीचर की तो वाइर बोल्ड राइस में यहां पर आपके हार्ट रिट मोनुटरिंग की जाएगी SPO2 monitoring, blood pressure monitoring, sleep monitoring के साथ साथ यहाँ पर आपको female tracking का भी support जोय हो देखने को मिल जाता है और इसके accuracy का अगर बात करूँ, heart rate monitoring में हमें almost same data ही देखने को मिल रहा था SPO2 monitoring में भी हमें same ही value show हो रही थी, blood pressure monitoring में हमें typical value show हो रही थी अभी बात करते हैं sports mode की, तो fireball drive में यहाँ आपको 123 sports mode जोय हो देखने को मिल जाते है यहाँ पर इन्हें groups में categorize भी किया है, साथ ही साथ आपको goal customization का भी support जोय हो देखने को मिल जाता है और इसके accuracy के अगर बात करूँ तो जब में 100 shift चला तब यहाँ पर 100 का ही count है और जब में 200 shift चला तब यहाँ पर 195 का count आया, मतलब दोस्तों यहाँ पर हमारी active tracking काफी properly की जा रही है अभी बात करते हैं water resistance की, तो दोस्तों यह जो पूरी smart watch है, वो IP67 rated water resistant होने वाली है मतलब यह splash proof होने वाली है, और battery की अगर बात करें, तो company ने claim किया ही कि यहाँ पर आपको around 7 days का battery backup मिलने वाला है लेकिन दोस्तों जब मैं इसे personally use किया, तो मुझा around 5 days का battery backup देखने को मिल रहा था और दोस्तों इस price point में यहाँ पर आपको काफी अच्छी body जो है हो देखने को मिल जाते है, display भी अच्छा है, hill के accuracy से अच्छे, sports के accuracy से अच्छे, काफी अच्छे, features भी आपको देखने को मिल जाते है, calculator है, alarm अगर आप यहाँ पर ही से कर सकते हो, game से calling अगर तो आपको मिल ही जाते है, तो दोस्तों अगर आपका budget 2000 तक है, तो आप definitely इस watch के लिए जा सकते हो, और भी कही सरे watches आपको description में मिल जाएंगी, तो बस दोस्तों यहीत आज के वीडियो में, I hope आपको वीडियो पसंद आओगा, पसंद आओगा, तो लाइक तरो, चैनल पर नहीं होतो, सब करो, तिल यान माँ भाई, इस आजिए शिंथे ओराएंगा, आओट